नमस्कार दोस्तों सुवागते आपका क्वालिटी मांतरा में दोस्तों जैसकी आपको पता है कि अब गर्मिया चल रही है और दूप की वज़ा से अकसर मारा जो फेस है वो काला पड़ जाता है इसे इंग्लिश में कहते हैं फेस की टैनिंग हो जा रहा है और लोग इस टैनिंग को रिमूव करने के लिए अलगे लोग फेस वाश यूज़ करते हैं इसमें से कुछ एफेक्टिव होते हैं और जाजर फेस वाश एफेक्टिव नहीं होते है और आज हम इस वीडियो में फि प्राने वाले चारफोल फेस्वाश के साथ दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि मेरे इंस्टाग्राम पेच पे नई वीडियो की इंफोमेशन और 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 भी काफी चीची जानकरिया आपको मिल जाएगी और इस वीडियो को आप एंड तक जुरूर देखिये और वीडियो को लाइक वेइक कर दीजिए चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को चैलि दोस्तों पहले हम बात करते हैं कि किस तरह यूज़ करना होता है इस D10 फेस्वाश को तो फम्राइब अपने face को अच्छे से wash कर लेना है, उसके बाद towel की मर्ण से हलक हलक अपने face को dry कर लेना है पूरा dry नहीं करना, just हलक हलक अपने face को जबर सुका लेना है उसके बाद इस face wash को अपने थोड़ी सी mount में ऐसे हाथ में डालना होता है और दोनों हातों से अच्छे से रब कर लेना है और फेस पर अपलाई कर लेना है और उसके बाद आपको एचली मसाज करनी होती है सर्कुलर मोशन में और मसाज आप वहाँ पे ज़्यादा कीजिए जिस ज़्यागे पे टैनिंग हो रखियो जैसे कि यह जो मेरा नोस के नीचो लेरी होता है यहाँ पर ज़्यादा टैनिंग होती है तो वहाँ पर आप ज़्यादा देर मसाज कीजिए और फिर थोड़ टाइम मसाज करने वाद आपको इससे रिमूव कर देना होता है तो इस पानी की मदद से इसे वाश आउट कर दें और फिर टावल की मदद से यह से ड्राइ करोगे तो इसका जो इफेक्ट है वह आपको नजर आ जाएगा चलिए दोस्तों अब में बत करते हैं कि क्या ये फेस वाश टैनिंग में एफेक्टिव होता है या फिर नहीं पिस आपके स्किन को क्लीर कर देगा या फिर नहीं देखिए मैंने इसको पर्सनली यूज किया हुआ है और मैं कहूंगा कि से कुछ बार यूज करने के बाद ही आपको यह स्किन है वो क्लीर होने लग जा तो यहां पर देखोगे कि वैसे उसमें काफी सारी केमिकल्स यूज कर रखे हैं इक इसमें में दोर पर यूज हूए ह अलोबिरा अस्ट्रैक्ट, सोडियों, PCA, एड़ विटामिन E इसका में काम होता है आपके स्किन को क्लीर कर देना अगर डेल्ड सेल्स है तो उसको रिमूब कर देना और कि टैनिंग और रखी है तो उसे भी ठीक कर देना और साथ ही इस फेसोच का एक बेनिफिट और भी र जाते हो तो वो यह प्रोवाइड नहीं करिया जबकि स्किन इस से गलो नहीं होई उसके लिए कि वीडियो का और प्रेक्ट आता है इसका नाम होता है अल्ट्रा गलो लोशन जिसको हम यूज करके देख रहा हूं जिसकी इसका एक्ट में नोटिस कर लेता हूं तो इसी चैन को यूज करें इसका नाम होता है एक्टिवेटेड़ चार्ण कोल फीर सोज़ कर सकते हैं कि तैनिंंग से कि स्किन को काफ़ी एच्छे से इकलियर कर देख और वैसे अब गर्मिया चल रही हैं तो मैं भी इस डिटेंड फ्यसेश को ही रिक्मेंड करूंगा और दोस्तों एक बात और है कि जो बीडू के face back रोते हैं इनके अच्छी बात यह रहती है कि अपकी face में monster को बना के रखते हैं जिसे क्या होता है कि जो skin problems होती है वो असानी से नहीं होती जो कि काफी अच्छी बात है करते हैं इस face watch के price की और इसकी quality की तो यह face watch आता है 100 ml की packaging में और यहाँ पर इसको अपर प्राइस लिस्टेड है वो है 250 रूपी लेकिन अगर आप इसको online खरीबते हो तो यह काफी discounted price पे मिल जाएगा सुनी से एक video description में उसको link मिल जाएगा वहाँ से अगर आप इसे खरीजना चाते हो तो खरीज सकते हो और दोस्तों यहाँ पर मेरी advice रहेगी कि जैसे कि आप गर में चल रही है तो मारे face में अक्सर tanning हो जाती है और tanning से बचने के लिए एक face watch एक best black है यह आपके skin को clear कर दे review अमीदे वीडियो को अच्छी लगे होगी इसलिए पिस वीडियो को like कर दीजिए comment कीजिए और share भी कर दीजिए और जल्दी लेंगे अक और नी मज़दा वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हिंद